हेलो दोस्त, आरआरबी एनटीपीसी लेवल फाइव और लेवल सिक्स रिजल्ट के रिगार्डिंग rrb secunderabad में पैनल तीन जारी हो गया है, पार्ट पैनल थ्री लेवल फाइव का, लेकिन कट ऑफ अभी तक नहीं आया है। कैंडिडेट का क्वेरी है कि कैसे मालूम करेंगे। तो देखिए, कटअप तो आया नहीं ऑफिशियल, तो हम भी कह, क्या कह सकते हैं, लेकिन हम कैंडिडेट का एनालिसिस कर सकते हैं कि कितनी पोस्ट थी, कितना अभी खाली है, तो vacant seat आपको पता चल जाएगा। rrb Mumbai से भी अपडेट है, लेवल सिक्स के रिगार्डिंग एक पैनल जारी हुआ है, वो तेरह तारीख के शाम में, आज चौदह तारीख है। रांची में दो कैंडिडेट के लिए पहले पैनल में शामिल कर लिया और बाद में हटा दिया, ये मॉडिफिकेशन है। ये दो तीन अपडेट हैं, तीनों अपडेट को देख के एक एक करके चलेंगे। तो सबसे पहले हम सिकंदराबाद की बात करते हैं। तो rrb secunderabad में देखिए दस तारीख को एक पैनल जारी हुआ, बारह तारीख को जारी हुआ, उसके बाद तेरह तारीख को जारी हुआ, और तीनों लेवल फाइव का category number three four five six का ही है। Four five non typing, typing test और थ्री और six type non typing test, यानी तीन नंबर गुड गार्ड्स और ये कमर्शियल कम टिकट वाला क्लर्क वाला, और ये दोनों टाइपिंग टेस्ट वाले जूनियर जे एल और सीनियर वाले। तो दोनों का ऐसा ही है। सारा पैनल को देखेंगे तो आपको टाइम लग जाएगा, क्योंकि अब अलग-अलग चीज़ है, हर कम्युनिटी का अलग-अलग वैकेंसी है। तो मैंने सिकंदराबाद का पीडीएफ डाला था जो W W dot railway life L B dot com पे है, वहाँ से ले लिया और उसमें अपडेट कर दिया आपका। तो लेवल फाइव में कटअप तो जारी नहीं हुआ है, लेकिन अभी हमें कैंडिडेट पता है। सबसे पहले ई सी ओ आर में एक सौ छत्तीस कैंडिडेट लेने थे, एक सौ दस तीन पैनल तक आ चुका है, यानी छब्बीस पोस्ट और खाली है। कम्युनिटी बाई बीस कैंडिडेट यू आर का, एस सी का तेरह, दस एस टी का, इक्यावन ओ बी सी का और सोलह ई डब्ल्यू एस से हैं। लेकिन यहाँ ध्यान दीजिएगा बत्तीस के अगेंस्ट इक्यावन है, मतलब यू आर में कैंडिडेट क्वालिफाई किए हैं ओ बी सी से। लेकिन कम्युनिटी में अगर यहाँ देखेंगे तो बीस के अगेंस्ट तेरह ही है, यानी सात खाली है, इधर एक खाली है, और इधर में तो कैंडिडेट जो अपने सीट है उसके अलावा भी यू आर में है, तो कितना खाली है एग्जैक्ट नहीं बता सकते। उसके बाद दूसरा ए सी आर में गुड गार्ड्स का बहुत सारा पोस्ट था, सात सौ बाईस, उसमें से मात्र चार सौ चौवालीस पोस्ट की ही पैनल जारी हुआ है, पार्ट वन टू थ्री तीनों मिला के। यानी यहाँ पे अभी वो पोस्ट अगर देखेंगे तो करीब करीब आप कह सकते हैं पचपन इधर, छप्पन इधर से, और एक और एक सौ छिहत्तर सतहत्तर कह सकते हैं, इतनी पोस्ट अभी और पैनल आने बाकी है, जो काफ़ी संख्या में है, जो अभी आना बाकी है। उसके बाद आपका जो अगला पोस्ट था वो senior commercial cum ticket clerk वाला, जो कैटेगरी नंबर पाँच में ही, कैटेगरी नंबर पाँच का जो टाइपिंग नन छः का है, एक minute, senior commercial cum ticket clerk छः नंबर कैटेगरी का, जिसमें अलग अलग पोस्ट थी। तो एक में इकतीस था यूएससीआर में, इकतीस लोगों को पैनल ले लिया है, एक पूरा हो गया है पैनल, जिसमें यूआर के मात्र तीन ही कैंडिडेट है, बाकी ओबीसी वाले सारे यूआर के सीट भर दिए, यानी आठ ओबीसी का सीट था, अठारह लोग चले गए, दस लोग यहाँ आ गए, यानी यूआर में क्वालिफाई कर गए, जिसके कारण से कम्युनिटी वाइज जितनी वैकेंसी थी वो भी भर गया और वो जितनी सीट थी वो भी कंप्लीट हो गया है। उसी के बाद उसी में आपका एसीआर वाला में अभी खाली बचा हुआ है, यहाँ पे जो senior commercial cum ticket clerk का है, 435 पोस्ट के अगेंस्ट 318 लोग ही अभी सेलेक्ट हुए हैं, यानी अभी यहाँ कह सकते हैं एक सौ, एक सौ सत्रह पोस्ट और अभी खाली हैं, जिसका सेकंड पैनल 2nd dv में नाम आ सकता है। तो यहाँ से कितने हो गए, यहाँ से अगर देखें तो आपको मैं रफ आइडिया आपको मिल गया, क्या मिल गया कि 117 पोस्ट इधर, 176 पोस्ट 80 पोस्ट इधर और 30 26 पोस्ट इधर, यानी अगर यहाँ तक ये अब टोटल बात करते हैं, उसके बाद नीचे आएंगे, ये नॉन टाइपिंग टेस्ट में, नॉन टाइपिंग टेस्ट में 117, 26 और 176 इतने पोस्ट का भी पैनल आना है, ये काफ़ी संख्या है, यानी अभी या तो पैनल जो लोग बचे हुए हैं उनका पैनल आएगा, नहीं तो 2nd dv में जाएगा, जो कह सकते हैं सीधी सीधी यहाँ से अगर 200, 300, 320, 30 सीटें अभी बाकी है नॉन टाइपिंग में। टाइपिंग टेस्ट में यहाँ का स्टेटस देखेंगे तो आपको पहले junior account assistant cum typing में 89 के अगेंस्ट चौंसठ लोग ही है, यहाँ इक्कीस आपका इक्कीस नहीं ग्यारह के अगेंस्ट सात लोग हैं, यानी यहाँ से कहिएगा तो करीब करीब यहाँ से तेईस चौबीस सीट इधर से अभी बचा है और इधर से चार पाँच यानी सत्ताईस सीट बचा हुआ है आपका जूनियर अकाउंट और सीनियर टाइपिस्ट का। और यहाँ से छियासठ वाला देखिएगा तो छियासठ के अगेंस्ट एक सौ तेईस, यानी यहाँ से अगर कहेंगे आपके पास छत्तीस और तेरह, यानी आपके पास यहाँ पे उनचास पचास सीट ये बचे हुए हैं, यानी पचास और इधर से कहें तो आपका ये करीब करीब सौ से थोड़ा कम पोस्ट यहाँ भी अभी बचा हुआ है जो अभी आना है। यानी यहाँ पे अगर सिकंदराबाद में बोलेंगे तो अभी भी चार सौ लोगों के लिए उम्मीद है कि अभी 2nd dv शुरू होगी। अभी इससे ज़्यादा तो आपको डिटेल नहीं मिल सकता क्योंकि कट ऑफ ऑफिशियल आई नहीं है। अब चलते हैं दूसरे आरआरबी में, तो इसको हम हटाते हैं। सिकंदराबाद के बाद दूसरे आरआरबी हमारे पास है रांची में। रांची में पैनल का कोरिजेंडम हुआ है, जिसमें आपको दस ग्यारह तारीख को पैनल जारी हुआ था, उसमें से दो कैंडिडेटों का नाम हटा लिया है और उनके रोल नंबर यहाँ पे दिया है, जो अच्छा नहीं हमें लगता, किसी को भी नहीं लगेगा, क्योंकि कैंडिडेट एक बार पैनल में नाम आने के बाद Senior clerk cum typist east central railway एक दो कैंडिडेट का अब उनतीस सत्ताईस के जगह पे पच्चीस ही पैनल में होगा। हो सकता है इनका टेक्निकल रीजन हो या कोई और पोस्ट में ऑलरेडी सेलेक्टेड हो, ये भी हो सकता है। मिस्टेक हो रहा है आजकल आरआरबी से, और नहीं हुआ तो कैंडिडेट के लिए तो दिक्कत है। उसके बाद अगला आरआरबी हमारे पास मुंबई है। मुंबई में अपडेट आया है लेवल सिक्स के रिगार्डिंग, जिसमें आपको लेवल सिक्स का पैनल जारी हुआ है और ठीक ठाक का पैनल है यहाँ पे। तो यहाँ पे मुंबई वाले देखेंगे तो यहाँ पे पहले तो तीन कॉमर्शियल अप्रेंटिस के लिए कैंडिडेट जो कैटेगरी नंबर वन का सेंट्रल रेलवे का, और बाकी स्टेशन मास्टर के लिए सेंट्रल रेलवे में पाँच पोस्ट, वेस्टर्न रेलवे में छत्तीस पोस्ट, और यहाँ पे अगर कहेंगे साउथ सेंट्रल रेलवे में चौंतीस पोस्ट, यानी छत्तीस दूना बहत्तर और दो चौहत्तर, और चौहत्तर और आप यहाँ से देखेंगे आठ, यानी चौहत्तर और आठ कह सकते हैं एटी टू पोस्ट का एक लेवल सिक्स का पैनल जारी हुआ है जो अच्छा है। और लेवल फाइव का रिजल्ट अभी आया है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कुछ दिनों में शुरू होगी। तो ये रहा आज का अपडेट जो तेरह और चौदह का अपडेट। थैंक यू, धन्यवाद।